लंबी दाढ़ी न ही रखें तो अच्छा है। Queen Mary University of London का एक शोध कहता है कि चेहरे पर लंबी दाढ़ी रखने वाले पुरुषों को तरह तरह के संक्रमण का खतरा अधिक होता है। कोरोना संकट खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहा। रोजाना मरीजों की संख्या बढ़ती जा रही है। हालाँकि आम जीवन पर पटरी पर आ गया है, लेकिन कोरोना का डर अभी भी बना हुआ है। कब, कैसे, कहाँ, किसके द्वारा कोरोना संक्रमण हो जाए, किसी को भी इसकी सटीक जानकारी नहीं है। कोरोना संकट के बीच देखा जा रहा है कि लोगों ने बाल और दाढ़ी बढ़ा लिए हैं, जबकि शोध और विशेषज्ञों का मानना है कि दाढ़ी रखना सेहत के लिहाज से बिल्कुल भी सही नहीं है। मार्च से लेकर मई तक पूरा देश लॉकडाउन रहा। आवश्यक सेवाओं को छोड़कर सब कुछ बंद रहा। ऑफिस से लेकर फैक्ट्रियां तक सब पर ताला लटका रहा। इसी बीच वर्क फ्रॉम का कल्चर तेजी से बढ़ा और युवाओं ने दाढ़ी और बालों को बढ़ाना शुरू कर दिया। देश अनलॉक भी हो गया, तब भी लोग कोरोना के डर से सैलून नहीं गए। वहीं युवा तो दाढ़ी रखने को फैशन मान रहे हैं और उम्रदराज लोग सैलून में साफ सफाई और सावधानी न बरतने के कारण जाने से डर रहे हैं। दाढ़ी अगर रख रहे हैं तो कई प्रकार के वायरस और बैक्टीरिया दाढ़ी में फंसकर बीमार हो सकते हैं। हो सकता है कोरोना वायरस भी आपकी दाढ़ी में चिपक कर छिपा रहे और आपको संक्रमित कर दे, इसलिए सावधानी बरतें। शोध कहता है। Queen Mary University of London का एक शोध कहता है कि चेहरे पर लंबी दाढ़ी रखने वाले पुरुषों को तरह तरह के संक्रमण का खतरा अधिक होता है। शोध में पाया गया कि कई बार हाथ धोने के बाद भी दाढ़ी में तरह तरह के कीटाणु फंसे होते हैं। शोधकर्ता रॉन कटलर के अनुसार चेहरे पर दाढ़ी ढेरों कीटाणुओं के लिए छिपने की जगह होते हैं और दाढ़ी वाले पुरुष क्लीन शेव पुरुषों की अपेक्षा अधिक बीमार पड़ते हैं। बर्मिंघम ट्राइकोलॉजी सेंटर की विशेषज्ञ कैरल वॉकर के अनुसार चेहरे पर बाल चाहे दाढ़ी के रूप में हो, मूंछ के रूप में हो या नाक के भीतर हो, इनमें मौजूद कीटाणुओं का त्वचा से सीधा संपर्क होता है, जो गंभीर बीमार बना सकता है। धार्मिक दृष्टि से भी नहीं है सही। रावण संहिता के अनुसार दाढ़ी रखने वाले पुरुषों की कुंडली में शुक्र ग्रह कमजोर होता है। लाल किताब कहती है कि पुरुषों के शरीर पर अनचाहे बाल बढ़ना उनके जीवन में कई तरह की परेशानियों को बढ़ाता है। इससे रिश्तों में तनाव, धन की कमी और कार्यों में असफलता मिलने लगती है। ज्योतिष विदों के अनुसार चेहरे पर दाढ़ी का बढ़ना शुक्र ग्रह को कमजोर करता है, जो वैवाहिक जीवन के लिए हानिकारक सिद्ध हो सकता है। काल पुरुष सिद्धांत कहता है कि शादीशुदा पुरुषों को तो दाढ़ी बिल्कुल भी नहीं रखनी चाहिए। विवाहित पुरुष अगर दाढ़ी रखते हैं तो स्वयं ही अपने दाम्पत्य जीवन में खलल पैदा करते हैं।
काल पुरुष सिद्धांत कहता है कि शुक्र ग्रह का व्यक्ति के दाम्पत्य जीवन के लिए उत्तरदायी सप्तम भाव और दूसरे भाव यानी धन भाव का प्रतिनिधित्व करता है। कुंडली का सातवां भाग जीवन साथी की सेहत, दाम्पत्य सुख और बिजनेस संबंध आपसी साझेदारी को दर्शाता है। शुक्र ग्रह से व्यक्ति का आकर्षण, मुखमंडल का तेज आदि डील होता है। स्त्रियों का सौंदर्य और पुरुषों की भद्रता भी शुक्र ग्रह के प्रभाव से ही संभव है। चेहरे पर दाढ़ी का बढ़ना शुक्र ग्रह को कमज़ोर करता है, जो वैवाहिक जीवन के लिए हानिकारक सिद्ध हो सकता है। धन्यवाद।